आज के समय में जब भी मेंदान पर छक्के की बात होती है तो सबसे पहले नाम और चहरा भारते टीम के कप्तान और हिट मैन रोहिश शर्मा का सामने आता है वो इसलिए क्योंकि रोहिश शर्मा ने छक्कों के लिए कई रिकॉर्ड अपने नाम किये हैं लेकिन अब उनकी रिकॉर्ड को UA की कप्तान ने तोड़ दिया है UA की कफ्तान मोहमध बसीम ने एक साल में ही इंटरनाशनल कृकेट में छक्कों का सतक लगा दिया है अंदर राश्टी किर्केट के एक साल में UAE के कप्तान ने सबसे ज़्यादा 6 लगाने का रिकॉर्ड अपनी नाम किया है अभी तक ये रिकॉर्ड हिट मैन रोहिश शर्मा की नाम था रोहिट ने एक साल में 80 छक्की लगा कर रिकॉर्ड बनाया था ये रिकॉर्ड रोहिट ने इसी साल बनाया था वहीं UAE के मोहमत बसीन साल 2023 में 101 छक्की लगाए हैं इससे पहले भी रोहिश शर्मा ने साल 2019 में 78 छक्की लगाए थे अभी तक एक साल में रोहिट के अलावा किसी भी बल्लिवाज ने अंतराश्ट्य क्रिकेट में 74 से ज़्यादा छक्की नहीं लगाए हैं अंतराश्टे क्रिकेट के एक साल में सबसे ज़्यादा सिक्स लगाने वाले बल्लिवास मुहम्मद वसीम ने 101 वाद छक्का साल के अंतिम 47 वे मैच में लगाया वहीं दूसरे नमबर पर मौझूद रोहित श्यर्मा ने 80 छक्के 35 मैचों में बनाए रोहित ने इस दोराण टेस्ट, वंडे और T20 तीनों फॉर्मेट में छक्के लगाए हैं जबकि वसीम ने केवल वंडे और T20 में छक्के लगाए हैं रोहित श्यर्मा के बारे में आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दे से सब्सक्राइब कर ले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में